तो मेयर ने मानी BJP पार्षदों की बात। स्टैंडिंग कमेटी के सदस्यों के लिए दोबारा से वोटिंग शुरू हो चुकी है। एक एक करके पार्षदों को वोटिंग के लिए बुलाया गया है। MCD चुनाव में मोबाइल फोन लाने पर फिर पाबंदी लगा दी गई है। दरअसल कल मुद्दा भारतीय जनता पार्टी ने बनाया था कि भाई आप फोन की इजाजत क्यों दे रहे हैं वोटिंग के दरमियान, इसकी इजाजत नहीं होनी चाहिए, जिस बात को अब मेयर ने मान लिया और अब फोन की, फोन को साथ ले जाने पर साफ मनाही है। अब ये जो तस्वीरें आप देख रहे हैं ये आपको सीधा हम MCD हेडक्वार्टर से तस्वीरें दिखा रहे हैं। चुनाव इस समय चल रहा है स्टैंडिंग कमेटी के सदस्यों का। छह सदस्यों के चुनाव को लेकर देखिए कल हंगामा और नारेबाजी देखने को मिली थी, जिसको लेकर कार्यवाही को स्थगित करना पड़ा था। और आज एक बार फिर से जब सुबह 10 बजे से कार्यवाही शुरू होती है तो MCD के स्टैंडिंग कमेटी के सदस्यों की वोटिंग भी शुरू हो जाती है। MCD चुनाव में मोबाइल फोन ले जाने पर एक बार फिर से अब पाबंदी लगा दी गई है। BJP ने इस मुद्दे को उठाया और आज मेयर ने इस बात को माना और दोबारा से वोटिंग शुरू हो चुकी है। दरअसल भारतीय जनता पार्टी गड़बड़ी का आरोप लगा रही थी आम आदमी पार्टी पर। इन तमाम आरोपों के बीच इस कार्यवाही को कल स्थगित करना पड़ा था और मांग यही BJP कर रही थी कि ये चुनाव नए सिरे से फिर से होना चाहिए। आदित्य द्विवेदी मेरे साथ मेरे सहयोगी जुड़ गए हैं। आदित्य, अभी क्या तस्वीर हेडक्वार्टर से मिल रही है?
देखिए ज्योत्सना, जैसे उम्मीद नहीं थी, उम्मीद से कहीं गुना अधिक शांति के साथ मतदान शुरू हो गए हैं। अब वार्ड एक से लेकर के फिर से एक बार जब मतदान शुरू किए गए तो इसमें भाजपा भी शांत हो गई, क्योंकि भाजपा की जो मांग थी, जो डिमांड थी उनकी, वो सारी मान ली गई है। मेयर ने एक बार शुरुआत से वोटिंग तो शुरू कराई ही, साथ में मोबाइल और पेन ले जाने पर रोक लगा दी है। भाजपा की दोनों ही मांगे थी कि इनका इस्तेमाल ना होना चाहिए किसी भी तरह से, क्योंकि कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी को ये डर है कि क्रॉस वोटिंग ना हो जाए, और भाजपा अपने तीन मेंबर्स के जीत को लेकर के पूरी तरह से कॉन्फिडेंट है। आम आदमी पार्टी ने चार स्टैंडिंग कमेटी के लिए नॉमिनेशन कराए हुए थे, तो उनको ऐसे में छह कैंडिडेट्स के बीच में चुनाव हो रहे हैं, तो इसको लेकर के थोड़ा कहीं ना कहीं टकराव था, वो अब दूर होता दिख रहा है और अब प्रॉपर शांति के साथ मतदान हो रहा है। ये बड़ा राहत की बात है Delhi वासियों के लिए। ज्योत्सना जी।
और BJP और आम आदमी पार्टी की तरफ से क्या क्या दावे किए जा रहे हैं जीत को लेकर, हार को लेकर?
देखिए, अभी थोड़ी देर पहले ही भाजपा के जो राज्य के सुशील खुराना जो यहाँ के प्रवक्ता हैं, उनसे मेरी बात हुई है, तो उन्होंने स्पष्ट किया हुआ है कि हमारे तीन मेंबर्स छः में से जीत जाएंगे और तीन तीन का ही नॉमिनेशन कराया हुआ है। जबकि आम आदमी पार्टी के ने चार स्टैंडिंग कमेटी के लिए नॉमिनेशन कराया हुआ है, उनका अपना दावा है कि चार लोग जीतेंगे। तो उसी एक कैंडिडेट को लेकर के काफ़ी जद्दोजहद चल रही थी और स्टैंडिंग कमेटी में बहुमत होना सदन की कार्रवाई के लिए बेहद जरूरी है। मेयर तभी कोई कार्रवाई को अंजाम दे पाएंगी जबकि प्लानिंग में स्टैंडिंग कमेटी में बहुमत होगा, तो उसको लेकर के जो आजमाइश चल रही थी, उम्मीद है कि अब मामला शांति के साथ निपट जाएगा।
ठीक है,
जी
ठीक है। और आप अभी थोड़ी देर पहले बता रहे थे कि बाहर भी फोर्स की तैनाती की गई है और अंदर भी मार्शल्स की तैनाती की गई है ताकि एक बार फिर से हंगामेदार स्थिति, अगर हंगामा ये पार्षद करने की कोशिश करते हैं, हालात बिगड़ ना जाएं, इसको लेकर पहले से ही एहतियात बरते जा रहे हैं।
जी हाँ, बिल्कुल। आज भारी फोर्स तैनात कर दी गई थी, बाहर भी और अंदर भी। उसकी वजह थी कि दो दिन की कार्रवाई में छह बार सदन स्थगित हुआ था और आज भी जो सदन की कार्रवाई दस बजे शुरू होनी चाहिए थी उसको साढ़े दस बजे शुरू होने को कहा गया था, लेकिन उसके भी आधे घंटे बाद कार्रवाई शुरू हो पाई थी।
जी।
तो जब सुरक्षा व्यवस्था मुस्तैद होना स्वाभाविक बात है कि किसी तरह का कोई अराजकता का माहौल सदन के अंदर या सदन के बाहर ना हो पाए। जी।
ठीक है।